Hello Friends, ओम साई राम। एक बार फिर आपका मेरे चैनल Anjuzz Hunar पर बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं ऐसा प्रोजेक्ट लेकर आई हूँ कि आप देखकर बहुत ही खुश हो जाएंगी। तो इसमें देखिए, इतने इतने से ऊन से, ये इतनी जरा सी ऊन से मैं आपको एक ऐसा चीज़ बताऊंगी बनाना कि इस वीडियो में कि आप देखकर ही कहेंगे अरे वाह, ऐसे भी हो सकता है, ये भी बन सकता है, और हम लोग ने अभी तक क्यों नहीं सोचा बनाना। तो जब भी हम कोई स्वेटर बनाते हैं, कोई भी चीज़ें बनाते हैं, तो हमारे पास ज़रूर ऊन बच जाता है। तो ये थोड़ा थोड़ा सा ऊन बचा हुआ है मेरे पास, इन्हीं ऊन के द्वारा मैं आपको बहुत ही यूज़फुल चीज़ बताने वाली हूँ। और इसके लिए मैंने लिया है जो जो चीज़, वो आपको मैं बताती हूँ क्या क्या लगेगा इसमें। पहली बात तो ये जो हमारे पास थोड़े थोड़े से ऊन हैं, इनको हम ले लेंगे। और फिर हमने लिया है सलाई, हमने ली है सलाई दस नंबर की। आपका ऊन जैसा हो उस हिसाब से आप सिलाई ले लें। मोटी ऊन है तो फिर बड़े नंबर की सिलाई लें, नौ नंबर की, और, और पतला ऊन है तो आप ग्यारह नंबर की ले लें सिलाई, बारह नंबर की ले लें। सिलाई लिया है, टुकड़े का ये ऊन लिया है जो छोटे छोटे टुकड़े हैं हमारे पास, और ऊन सिलने वाली सुई ली है, क्योंकि जो मैं बना रही हूँ इसमें थोड़ी सी सिलाई भी करनी है। तो ये चीज़ें हमको ज़रूरत है। यानी हमें क्या क्या चाहिए इसमें, बचे हुए ऊन हमारे, सलाई, सुई और थोड़ा सा समय, मुश्किल से आधा घंटा भी नहीं लगना है और ये बन के तैयार हो जाएगा। और जब बन के तैयार होगा तो आप कहेंगे अरे वाह, ये तो मेरे काम की है आया है। देखिए कितना प्यारा तैयार हुआ बन के। आप भी ऐसे बनाइए। और ये जब मैंने बनाया तो मुझे बहुत ही अच्छा लगा, फिर मैंने सोचा आप लोगों के साथ भी शेयर किया जाए, क्योंकि हम कुछ भी बनाते हैं तो हमारे पास थोड़े थोड़े से ऊन बच जाते हैं। उसी ऊन से हमने, इतने बड़े बड़े ऊन थे, बहुत छोटा छोटा सा, सारे ऊन को जोड़ के हमने और ये मोजा तैयार किया है। तो आप भी बना लीजिए अगर आपके पास ऊन बचे हैं तो। ये देखने में भी कितना अच्छा लग रहा है। तो इसका मोजे बनाने के तरीके तो हमने कई बार अपने चैनल पे डाला है, उसका लिंक इसमें डाल दूंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप उससे देख लीजिएगा कि अंगूठा, ये पंजा और ये सब कैसे बनेगा। इसमें खास करके जो इसमें फ़र्क है वो ये है कि हमने ये केबल डाली है, ये बेल डाला है, ये इसको मैं आपको बताऊंगी कि ये बेल कैसे पड़ी है इसमें। देखिए कितना अच्छा लग रहा है ये। और ये ऊन हो जाता बेकार, सारा ऊन हमने इसमें लगा दिया है और एक मोजा भी हो गया हमारा तैयार। अपने लिए बनाया हमने ये। चलिए फिर ये जो हमारी डिज़ाइन है इस वीडियो में ये हम सीख लेते हैं। इसको बनाने के लिए हमको चार चार आठ और छः चौदह चौदह फंदे डालने हैं। चौदह फंदे हमने डाल लिए। अब दो सिलाई बॉर्डर बिन लेते हैं, दोनों तरफ से सीधा बिनते हुए बॉर्डर बना लिया हमने। अब हम क्या करेंगे, चार फंदा उल्टा बुन लेंगे। एक दो तीन चार, चार फंदा उल्टा बिनने के बाद उनको कर देंगे पीछे। अब छः फंदे हम सिलाई से उतारेंगे। इसको उतारने के बाद ये ये वाला इस सिलाई में ले लिया और ये वाला इस सिलाई में, इधर वाला इस पे चढ़ा देंगे और एक साथ बीन लेंगे। एक गुत्था आप स्वेटर में भी डाल सकती हैं, जेंट्स स्वेटर में, बच्चों के कैप में। छः फंदे हमने सीधे बीन लिए। अब हम चार ये बचा, ये चार उल्टा बीन लेंगे। इसके बाद अब हम तीन धारी और बना लेंगे, यानी छः सिलाई हम और बीन लेंगे, तब फिर ये डिज़ाइन पड़ेगी। छः सिलाई जो बीनेंगे वो उल्टे तरफ से सारे फंदे उल्टे रहेंगे और सीधे तरफ से ये चार फंदा इधर उल्टा रहेगा और चार फंदा इधर उल्टा रहेगा, बीच वाला सीधा बुना जाएगा। देखिए यहाँ पे हमने ये पलटी किए थे फंदे के, उसके बाद हमने तीन धारी और बना ली, यानी छः सिलाई हमारी बन गई। इसमें हम फिर फंदे को इधर उधर पलटेंगे, चार फंदे उल्टा बुन लेंगे, उनको पीछे करेंगे और फिर जैसे हमने नीचे किया था वैसे ही छः फंदे को उतारेंगे, पीछे से ये वाले फंदे सिलाई पे चढ़ा लेंगे तीन और आगे से इन फंदों को उठाएंगे। पहले इस सिलाई पे आराम से और उसके बाद इस पे चढ़ा के और इसको सीधा सीधा बुन लेंगे। बस यही है हमारी डिज़ाइन। कितनी आसान सी डिज़ाइन है और देखने में कितनी अच्छी लगती है मोजे में, जैसे कि आपको दिख रहा है। ये देखिए, छः हमने सीधा बिन लिया, अब ये उल्टा बीन लेंगे। बस ये देखिए, यहाँ देखिए कितनी सुंदर सी आई है बेल ये। एक बार फिर देख लीजिए कैसे पलटना है। चार फंदे हमने बीन लिए। ये चार उल्टे इधर उधर इसलिए रखे हैं कि ये बेल जो है बिल्कुल क्लियर साफ आए। फिर ये छह फंदे को हम सिलाई से उतारेंगे, पीछे से तीन फंदों को सिलाई पे चढ़ा लेंगे और आगे से इन तीन फंदों को और इस पे चढ़ा के सिलाई पर सीधा सीधा छह फंदों को बीन लेंगे। दो, तीन, चार, पाँच और छः। इसके बाद ऊन आगे करेंगे और ये उल्टा बना लेंगे। देखिए, thank you, thank you for watching my video, thank you.